सामगुरी के रोंग्या गाव में मश्ली पालकों के लिए सामने खड़ी हो गई है एक बड़ी ही तुविदा मश्ली पालक मश्ली ना बेच पाने के कारण नहीं जुटा पा रहे हैं मशलियों के लिए चारा और दवाईया जिस वजा से उनके तालाब की बड़ी-बड़ी मशलिया मर कर पानी के उपड़ आ चुकी है और मशली पालक स्वय ही इं मशलियों को निकाल कर चील और कवों को भक्षन के लिए दे रहे हैं आप इस दृष्टे में देख सकते हैं कि किस प्रकार मशली पालक बसंत सेक्या स्वय ही अपने तालाब से बड़ी-बड़ी मशलियों को निकाल कर चील कवों को भक्षन के लिए दे रहे दिन बदिन नागर बड़ा में बढ़ रही है चोडियों की घटना चोड़ों ने चलाया एक सफाय अभ्यान जिसमें उन्होंने नागर बड़ा के सनी मंदिर में लूट ली दान पेटी खबर मिली है कि उन्होंने दान पेटी को तोड़ दिया और उसमें से लगभद 20-30,000 रुपे लेकर भाग गया मंदिर के पुजारी ने इसकी इतलाप पुलीस को कर दी है पुलीस इसकी चांच में जुटी हुई है गोहाती के दिपोर बिल में मिला है एक सियाल का साब लोगों का कहना है कि सियाल की मित्य हुई है सुवरों के खाने से लोगों का कहना है कि हो नहों सियाल ने फार्म हाउस में रह रहे सुवरों का भुख्षम किया हो जिस प्रकार से किसी प्रकार की बीमारी से उनकी मित्यु होगी। माली गाओं के आतबरिती नियाली में आई ऐसी खबर जिससे होड़ गए लोगों के होश। कोकड़ा जार के क्वारेंटिन कैम से भाग निकला एक व्यक्ति, व्यक्ति का नाम है पिंकु दे। व्यक्ति के दोनों हातों में माना गया है क्वारेंटाइन का सील। और कई प्रकार से पुलिस उसे पकड़ने की कोशिश करे थी जिसमें कल दालुगबारी के पुलिस ने उसे धर दबोचा माली गाओं में। शाम गुड़ी के पंचायतों निकी पैसों की हेरा फेरी मजदूरों के जॉप कार्ट से हुई छेर खाने के जूरिया में पुलिस ने चलाया अभियान, जूरिया में LPG गैस पर कर रहे काला बजारी को पकड़ा जिसमें पुलिस ने हसीना बेगम नाम की महीला के घर से हक नामक व्यक्ति है फड़ार